नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। Current affairs को कंटिन्यू करते हुए हम आगे बढ़ते हैं। Current affairs में आज हम जो है जो साइंटिफिक मतलब यानी साइंस से रिलेटेड, साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड और बाकी चीज़ों को हम देखते हैं। तो ये current affairs का जो है 7th part है, जो 2018 में अप्रैल और मई महीने का है ये टोटल। तो इसको हम लोग डेली अपडेट हो रहा है ये। अगर आपने पुराने पार्ट्स नहीं देखे हैं अभी तक तो वो ज़रूर देख लीजिए, जिससे आपकी कंटिन्यूटी बनी रहे और कोई भी लेक्चर आपसे छूटने ना पाए। तो बात करते हैं सबसे पहले सैन्याभ्यास हरिमऊ शक्ति 2018, ये कहाँ का किसके किसके बीच संपन्न हुआ? भारत और मलेशिया के बीच 30 अप्रैल से लेके 13 मई 2018 तक। ये मलेशिया स्थित छुलू लंगट में सेंगई परडिक के वनों में ये संपन्न हुआ। भारतीय नेतृत्व के 4 ग्रेनेडियर्स बटालियन इसमें ने हिस्सा लिया और मलेशियन नेतृत्व के एक रॉयल रेंजर रेजिमेंट तथा रॉयल मलय रेजिमेंट ने इसमें हिस्सा लिया। युद्धपोत जो है INS Ganga, जिसको F-22 जो इसका टेक्निकल नाम है, ये सेवा मुक्त कर दिया गया है 22 मार्च 2018 को। और ये कमीशन कब हुआ था, यानी कब जो है सेना में शामिल किया गया था? 30 दिसंबर 1985 को। और इसकी श्रेणी क्या है? ये गोदावरी श्रेणी का युद्धक पोत है। नौसेना के 3 माइन स्वीपर यानी सुरंग भेदी पोत, ऐसे पोत जो सुरंग के बीच में भी जो है वार कर सकते हैं, ये सेवा मुक्त किए गए हैं हाल ही में 23 मार्च 18 को। तो INS Konkan, और ये कब जो है कमीशन किया गया था? 8 अक्टूबर 1988 को। INS Kannur 17 दिसंबर 1987 को ये शामिल किया गया था। और तीसरा जो है INS Kurador 29 अक्टूबर 1987 को ये शामिल किया गया था। और ये सब जो है 23 मार्च 2018 को जो है सेवा मुक्त कर दिए गए हैं। और 3 दशकों में प्रत्येक द्वारा तय की गई दूरी लगभग कितनी है? 30,000 नॉटिकल मील, यानी इन्होंने बहुत लंबे लंबे सफ़र तय किए जो है अपने सेवा के दौरान। रोटा वायरस वैक्सीन प्रारंभ करने वाला झारखंड 10वां राज्य बन गया भारत का। और ये जो है 7 अप्रैल 2018 को झारखंड ने जो है रोटा वायरस वैक्सीन अपने यहाँ अपने स्टेट में की है। 2020 तक डायरिया से होने वाली मृत्यु को 25 प्रति 1000 जनसंख्या तक लाना इसका लक्ष्य है। रोटा वायरस वैक्सीन के बारे में और जानते हैं। 0 से 5 आयु वर्ष के बच्चों को डायरिया से बचाव हेतु ये दिया जाता है। रोटा वायरस जो है वायरस जनित छोटी आंत की परत को परत बनाने वाली कोशिकाओं को नुकसान पहुंचाता है। एक्स प्लेन विमान चर्चा में रहा है। ये नासा का आवाज रहित, मतलब बिल्कुल भी इससे साउंड नहीं होती, सुपरसोनिक यात्री विमान है। इसको लॉकहीड मार्टिन एरोनॉटिक्स कंपनी से अनुबंध करके बनाया गया है, जो कि 24.75 करोड़ डॉलर की परियोजना है। 2021 तक ये बनके तैयार हो जाएगी, यानी ये जो 2021 तक सौंपी जाएगी। कॉकपिट में इसमें एक पायलट रहेगा। 32,300 पाउंड ईंधन सहित ये वजन को जो है ले जा सकता है। इसकी सामान्य गति 1512 किलोमीटर प्रति घंटे रहेगी और अधिकतम गति 1593 किलोमीटर प्रति घंटे रहेगी। इसकी जो लंबाई है वो 94 फुट है। मिसाइल सरमत, ये रूस की जो है ICBM missile है। यह बायोवेडा जो SS-18 सतान की जगह लेगी और ये विश्व की सबसे वजनी ICBM category की मिसाइल है। इसका दूसरा सफल परीक्षण 30 मार्च 2018 को किया गया और पहला परीक्षण इसका कब हुआ था? दिसंबर 2017 में। फ्लोरीमीटर नामक एक यंत्र विकसित किया गया है। इसमें क्या होता है तो ये पानी में यूरेनियम की मात्रा को नापता। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इसी तरह के प्रश्न आते हैं। फ्लोरीमीटर क्या करता है? यूरेनियम की मात्रा को नापता है पानी में। राजा रमन्ना प्रगत प्रौद्योगिकी केंद्र जो है इंदौर जो MP में स्थापित है, उसके द्वारा इसका विकास किया गया है। इसकी मापन क्षमता 0.1 PBS यानी पार्ट्स पर बिलियन है, जो कि 1000 PBS की क्षमता है। यूरेनियम की पानी में तय सीमा कितनी मानी जाती है? 60 PPB जो है यूरेनियम की जो है तय सीमा मानी जाती है, मतलब इतनी सीमा जो है स्वास्थ्य के लिए हानिकारक नहीं होती है। नौसेना अभ्यास वरुण 2018 जो भारत और फ्रांस के बीच में संपादित हुआ अभी, ये 3 चरणों में तथा 3 समुद्री क्षेत्रों में हुआ। कहाँ कहाँ पर? अरब सागर में, बंगाल की खाड़ी में और रीयूनियन द्वीप जो फ्रांस का है वहाँ पर। 2001 में वरुण नाम से सैन्याभ्यास जो है प्रारंभ किया गया था और 1993 से भारत का और फ्रांस का समुद्री अभ्यास जो है प्रारंभ हुआ था। F-16 विमान उत्पादन इकाई की भारत में स्थापना की घोषणा की गई है। अमेरिकी रक्षा कंपनी लॉकहीड मार्टिन द्वारा इसकी जो है स्थापना की जाएगी और ये मेक इन इंडिया पहल के तहत जो है ये किया जा रहा है। अब हम जो है थोड़ा गेम्स के जो है देख लेते हैं कौन कौन से इंपॉर्टेंट जो है घटनाक्रम हुए मई में और अप्रैल में। संन्यास किसने किसने लिया है? केविन पीटरसन, ये कौन है? इंग्लैंड के क्रिकेटर हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से सभी प्रारूपों से संन्यास ले लिया है। दूसरे नंबर पर संन्यास लेने वाले हैं टॉम हासी, जो जर्मन टेनिस खिलाड़ी हैं। फीफा अंडर 20 विश्व कप 2014 का मेजबान देश कौन सा है? पोलैंड है।
पुर्तगाल का सर्वश्रेष्ठ फुटबॉलर ऑफ the year 2017 जो है क्रिस्टियानो रोनाल्डो को घोषित किया गया है। फिर टेनिस में देखते हैं कौन कौन सी प्रतियोगिताएं हुई। टेनिस में जो है वोल्वो कार ओपन 2018 ये चार्ल्सटन अमेरिका में संपन्न हुई। इसमें महिला एकल का खिताब जीता किकी वर्सेंस ने। समीर वर्मा जो इंडियन प्लेयर हैं, इन्होंने ओरलियांस मास्टर्स 2018 का एकल कांस्य पदक जीता, जो टेनिस की प्रतियोगिता होती है। फिर मियामी ओपन 2018, इसमें पुरुष एकल का खिताब जॉन ईशन जो अमेरिकन प्लेयर हैं उन्होंने जीता और महिला एकल का खिताब स्लोआने स्टीफेंस जो अमेरिका के प्लेयर हैं इन्होंने जो है मियामी ओपन 2018 में जीता। फिर ITF future tennis championship की ITF महिला सर्किट जो ग्वालियर में आयोजित हुई, इसकी महिला एकल का खिताब अंकिता रैना जो इंडियन प्लेयर हैं इनके द्वारा जीता गया। क्रिकेट की प्रतियोगिताओं को देखते हैं। भारत ऑस्ट्रेलिया इंग्लैंड महिला T20 त्रिकोणीय श्रृंखला 2018 जो 22 से 31 मार्च 2018 को ब्रोबेन स्टेडियम मुंबई में आयोजित हुई थी। इसमें जो है अलग अलग कैटेगरी में अलग अलग टीमों को किसको क्या मिला है ये इसमें हम देखते हैं। टूर्नामेंट खिताब के विजेता हैं ऑस्ट्रेलिया, जिन्होंने इंग्लैंड को हराया था फाइनल्स में। Player of the final match Meg Lanning जो ऑस्ट्रेलिया प्लेयर हैं। Player of the series Megan Schutt जो ये भी ऑस्ट्रेलियन प्लेयर हैं। 100 अंतर्राष्ट्रीय T20 match खेलने वाली विश्व की प्रथम क्रिकेटर कौन बनी? जेनी गुन, ये इंग्लैंड की प्लेयर हैं। 25 गेंदों पर अर्धशतक तथा T20 में सबसे तेज अर्धशतक लगाने वाली महिला खिलाड़ी स्मृति मंधाना जो भारतीय प्लेयर हैं वो बनी। फुटबॉल में हीरो संतोष ट्रॉफी चैंपियनशिप 2017-18 की इसकी विजेता टीम रही केरल और उप विजेता टीम जो है पश्चिम बंगाल। केरल ने ये खिताब जो है छठी बार जीता है। शतरंज की बात करते हैं तो कैंडिडेट्स टूर्नामेंट 2018 इसको जीता है फैबियानो करुआना ने जो अमेरिकन प्लेयर हैं। गोल्फ में आर्नोल्ड पाल्मर आमंत्रण गोल्फ टूर्नामेंट 2018 इसके विजेता खिलाड़ी हैं रोरी मैकलॉर, उत्तरी आयरलैंड के जो है प्लेयर हैं ये, और भारतीय गोल्फर जो है अरबिनौर लाहरी ये इस प्रतियोगिता में 75वें स्थान पर रहे। फार्मूला वन में बहरीन ग्रैंड प्रिक्स 2018 सेबेस्टियन वेटेल ने जीता। फिर अन्य जो प्रतियोगिताएं हैं ISSF junior विश्व कप 2018 राइफल पिस्टल शॉटगन, ये प्रतियोगिता का पूरा नाम है। इसमें शीर्ष स्थान पर चीन रहा, इसने 25 पदक प्राप्त किए जिसमें 9 गोल्ड मेडल, 8 सिल्वर और 8 ब्रॉन्ज मेडल है। द्वितीय स्थान पर भारत रहा 22 पदक के साथ, 9 गोल्ड मेडल, 5 सिल्वर और 8 ब्रॉन्ज मेडल।
भारत का स्वर्ण पदक विजेता खिलाड़ी इसमें कौन से रहे? अनीस सिंह, इलावेनिल वॉलिरान और मनु भाकर मुस्कान, ये सब जो है इसमें स्वर्ण पदक जीता इन्होंने। फिर शीतकालीन पैरालंपिक खेल 2018 की बात करते हैं। ये प्योंगचांग दक्षिण कोरिया में जो है आयोजित हुए थे 9 से 18 मार्च 2018 तक। इसमें शीर्ष कौन सा देश रहा? अमेरिका, 36 पदकों के साथ, जिसमें से 13 गोल्ड, 15 सिल्वर, 8 ब्रॉन्ज इन्होंने जीता था। सेकंड पे जो है एनपीए रहा, जो 24 पदक के साथ में 8 गोल्ड, 10 सिल्वर और 6 ब्रॉन्ज। और 13th Paralympic 2022 जो है ये कहाँ पर होगा? बीजिंग चाइना में। वीडियो सहायक रेफरी प्रौद्योगिकी का प्रयोग जो है खेल में भी रिसेंटली लिया गया है, तो ये फीफा वर्ल्ड कप 2018 से जो है ये लागू हो जाएगा और फीफा वर्ल्ड कप जो है जून जुलाई में रूस में संभावित है। रॉबर्ट पीटर केयर्न्स जो कनाडा के प्लेयर हैं, ये राष्ट्रमंडल खेल 2018 में खेलने वाले सबसे उम्रदराज खिलाड़ी बने, जिनकी एज जो है उस समय 79 वर्ष 9 माह के लगभग थी। डेविस कप में सर्वाधिक युगल खिताब जीतने वाले खिलाड़ी कौन से हैं? लिएंडर पेस, जिन्होंने ये खिताब 43 बार जीता युगल खिलाड़ी का। साउथ अफ्रीका के गेंदबाज का अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास हुआ, तो गेंदबाज का नाम है मॉर्ने मार्केल। ईरानी कप में पहली बार सर्वाधिक रन बनाने वाले खिलाड़ी कौन से बने? वसीम जाफर, विदर्भ की टीम जो है। तो दोस्तों इस तरह से जो है आज हम लोगों ने लगभग 50 से 60 जो है जो 2018 के मई और अप्रैल से रिलेटेड जो है current affairs थे वो देखे। नेक्स्ट सीरीज में इसको और कंटिन्यू करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।